हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ malai capsicum sandwich, जिसे बहुत ही आसान तरीके से बनाने वाले हैं। इसमें ना आलू की ज़रूरत है, ना मेयोनीज़, ना कोई चटनी, ना केचप। तो चलिए इस रेसिपी को फटाफट शुरू करते हैं। malai capsicum sandwich बनाने के लिए यहाँ पे आधा शिमला मिर्च लिया है, जिसे मैंने बारीक काट लिया है, और एक छोटी साइज़ की प्याज ली है, इसे भी बारीक काट लिए हैं, और एक गाजर है जिसे ग्रेट कर लिया है। तो इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी, छोटी साइज़ की कटोरी है, फ्रेश मलाई है, इसको मिला देंगे इसमें। और बाइंडिंग के लिए 2 टेबलस्पून सूजी डालेंगे और साथ में डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग एक छोटी चम्मच, और इसको मिला देंगे। सभी को अच्छे से मिलाने के बाद यहाँ पे रेड चिली फ्लेक्स लिया मैंने, इसको थोड़ा सा डाल देंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो यहाँ ब्लैक पेपर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे तो आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग, अपने जो आप पसंद करते हो वो डाल सकते हैं। इनको अच्छे से हमने मिला दिया है। तो यहाँ ब्रेड का स्लाइस लेंगे और उसके ऊपर ये डाल देंगे, चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड कर देंगे बराबर। चम्मच से ऐसे लेबल कर लेंगे। अब इसको चलते हैं टोस्ट करने के लिए। तो टोस्ट करने के लिए यहाँ पे मैंने नॉन स्टिक तवा लिया है। अगर आपके पास सैंडविच मेकर है तो आप उसमें भी कर सकते हैं। तो इसके पहले तवे पे हम Butter से इसको ग्रीस कर देंगे और उसके बाद इसे हम डाल देंगे ऐसे। अब इसे हम ढक करके मीडियम फ्लेम पे 5 मिनट के लिए पकाएंगे। तो 5 मिनट हो गए हैं। अब इसे हम दूसरी साइड ही पका लेंगे। अब बीच में थोड़ा सा Butter डाल देंगे टेस्ट के लिए, आप चाहे तो ना भी डालें, वैसे अच्छा टेस्ट आएगा इसलिए डाल रहे हैं। इसको हम पलट करके दूसरी साइड भी पकाएंगे 5 मिनट के लिए, ताकि ये नीचे का ही परत अच्छे से पक जाए। तो 5 मिनट हो गए हैं। अब इसे हम पलट लेते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से टोस्ट हो गया ये। अब इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। अगर आप इसे और भी ब्राउन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन इतना परफेक्ट हमारे लिए।